Hi guys welcome back to my channel. Almost तीन से चार दिन हो चुके हैं iOS 17.4 का अपडेट को आए हुए और मुझे भी तीन से चार दिन हो चुके हैं मेरे iPhone 11 के ऊपर अपडेट को इंस्टॉल किए हुए। सो, ये मुझे इसका साइज़ जो है कितना देखने को मिला और आपको ये अपडेट इंस्टॉल करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, फुल रिव्यू दूंगा। परफॉर्मेंस किस तरह से आ रही है, बैटरी ड्रॉप हो रही है या फिर नहीं हो रही है, परफॉर्मेंस की परफॉ अपडेट की परफॉर्मेंस किस तरह से है, फुल आपको देने वाला हूँ। आप वीडियो जरूर लास्ट तक देख लें ताकि आपको फुल पता चल सके। सो, अभी आप चेकआउट कर सकते हो, मेरे केस में अभी बैटरी जो है हो रही है 65 और अभी हम फुल वीडियो लास्ट तक देख लेंगे कि मेरी जो है बैटरी कितनी ड्रॉप हो रही है। सो, सबसे पहले आपको मैं इसका साइज़ दिखा देता हूँ कि मेरे केस में इसका जो है साइज़ कितना देखने को मिला। सो, आप चेकआउट कर सकते हो, इसका साइज़ है वो मुझे जो है एक जी बी चौंतालीस एम बी जो है वो दोस्तों मुझे देखने को मिला था iPhone 11 के ऊपर। सो इसका सक्सेसफुली मेरे केस में ये जो है अपडेट इंस्टॉल भी है। सो आप चेकआउट कर सकते हो, काफ़ी दिन हो चुके हैं इसको, तीन से चार दिन हो चुके हैं आए हुए अपडेट को। आप चेकआउट कर सकते हो, वेडनेसडे का ये अपडेट आया था और आज जो है संडे हो चुका है, आप चेकआउट कर सकते हो। सो सबसे पहले हम इसकी बात कर लेते हैं परफॉर्मेंस की। सो परफॉर्मेंस वाइज ये का अपडेट काफ़ी सारा गुड चल रहा है। सो इसको आ, मैं जो है हंड्रेड मिनट से जो है इसको 98% देना चाहता हूँ, क्योंकि कभी कभार जो है नॉर्मल जितना जो है लैग वगैरह देखने को मिल जाता है कि 98% जो है काफ़ी सारे ये बेटर परफॉर्मेंस दे रहा है iOS 17.4 का अपडेट मेरे iPhone 11 के ऊपर। सो सेकंड पर हम बात कर लेते हैं इसकी बैटरी हेल्थ की। सो मेरे केस में इसकी बैटरी हेल्थ थी वो दोस्तों 88 थी जब मैंने इसको अपडेट करना था। अभी भी दोस्तों 88 की ही 88 है। अभी आप चेकआउट कर सकते हो। अननोन पार्ट शो कर रहा है क्योंकि मैंने बैटरी किसी और iPhone 11 की डाली है, ओरिजिनल वाली है, पहले मेरी डुप्लीकेट थी लेकिन अब मैंने ओरिजिनल डाली है। सो इसलिए दोस्तों मुझे एटी एट की मेरी बैटरी हेल्थ अभी भी है और पहले मेरी एटी एट ही थी। सो नॉर्मल जितनी मेरी जो है बैटरी हेल्थ बैटरी जो है ड्रॉप हो रही है रात भर में तीन से चार परसेंट जो है ड्रॉप हो जाती है, क्योंकि वो दोस्तों वाईफाई वगैरह कनेक्टेड रहता है, नोटिफिकेशन वगैरह आते रहते हैं। सो नॉर्मल है वो, इतना जो है खास नहीं है। सो आप चेकआउट कर सकते हो। Instagram वगैरह सोशल मीडिया एप्लीकेशंस काफ़ी सारे यूज़ कर रहा हूँ, सो आपके सामने है जो कुछ भी है। सो बैटरी भी जो है काफ़ी सारी मस्त जो है चल रही है, बैटरी वाइज जो है कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रही। और हम थर्ड नंबर बात करें इसका जो है परफॉर्म लैग वगैरह की, इस लैग जो है बिल्कुल भी जो है नहीं देखने को मिला। अगर आपकी भी केस में इसकी ऐप क्रैशिंग की जो है प्रॉब्लम आ रही है, उस चीज़ का एक सोल्यूशन है। आपको सिंपली ऐप स्टोर सेक्शन के ऊपर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर अपडेट्स की ऑप्शन देखने को मिल जाएगी। इस ऑप्शन के ऊपर आप टैप करते हैं, यहाँ पर आपको जितने भी आपकी एप्लीकेशंस के अपडेट होंगे उनको आपको जो है अपडेट कर लेना है, ताकि जो आपका वो जो है एप्लीकेशन अच्छी तरीके से वर्क करने लग जाए। सो आप देख सकते हो ओएलएक्स का सिर्फ मेरा अपडेट है। दो, दो से तीन दिन पहले मैंने जो है अपना सोशल मीडिया एप्लीकेशंस को अपडेट कर लिया था, जब मुझे जो है क्रैशिंग देखने को मिली थी। अब मुझे नॉर्मल जितनी भी क्रैशिंग देखने को नहीं मिल रही। सो नेटवर्क भी, अगर आपको नेटवर्क के साथ कोई इशू वगैरह आता है, मेरे केस में तो सक्सेसफुली अच्छे तरीके के साथ वर्क करें। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है, सिंपली आपको जनरल सेक्शन के ऊपर क्लिक करना और आपको यहाँ पर लास्ट में ऑप्शन देखने को मिल जाएगी ट्रांसफ़र और रीसेट आईफोन की। इस ऑप्शन के ऊपर आपको टैप करना है, रीसेट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना, रीसेट नेटवर्क सेटिंग के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना, पासवर्ड अपना एंटर कर देना या फिर फेस आईडी वगैरह मांगेगा तो एंटर कर देना। आपकी रीसेट एक बार हो जाएगी और आपकी अच्छी तरीके से नेटवर्क जो है चलने लग जाएंगे। सो आप अभी लास्ट में आपको दिखा देता हूँ इसकी बैटरी भी। सो पहले भी मेरी जो है 65 थी बैटरी, अभी 65 है। बैटरी मेरी जो है बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं हो रही, काफ़ी बेटर परफॉर्मेंस दे रहा है मेरे केस में ये iPhone 11 में iOS 17.4 का अपडेट। सो अगर आप इसको अपडेट अपना अपडेट करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, क्योंकि आपको इस अपडेट में फीचर्स भी काफ़ी सारे देखने को मिले हैं iPhone 11 के ऊपर। अगर आप फीचर्स की वीडियो देखना चाहते हो सो मैंने जो है वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, आप वीडियो वहां जाकर देख सकते हो। सो बिना किसी देरी के साथ वीडियो कर लेते हैं शुरू खत्म। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching guys, thanks.